नमस्कार दोस्तों, mahabigha चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं धर्मेंद्र। दोस्तों, लड़की का घर बसाने का यंत्र बताने जा रहा हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि जब भी कोई तंत्र मंत्र से आए तो अपडेट मिल सके सबसे पहले। तो दोस्त, इस वीडियो को मैं डिमांड पर इस वीडियो को मैं बना रहा हूं। तो दोस्तों, मेरे पास बहुत सी फ़ोन आई थी कि मेरे पत्नी किसी दूसरे से संबंध बनाती है, तो उसके लिए उपाय क्या करें। और किन्हीं ने फ़ोन किए थे कि मेरे बेटी ससुराल घर नहीं जाती है और मेरे बेटी किसी दूसरे लड़के से प्रेम करता है, तो इसके छुड़ाने के लिए मैं उपाय क्या करूं। तो मेरे व्हाट्सएप पे बहुत सी बात लोगों से होते रहती है। तो दोस्तों, मैं चाहा कि मैं इसी तरह का मैं वीडियो एक बना दूं और आप लोग तक पहुंचा दूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं इसका सलूशन लेके आया हूं कि किसी तरह से अपना बेटी को ससुराल में कैसे बसाएं और आपको जो पत्नी किसी दूसरे से संबंध बनाता है उससे कैसे छुड़ाएं। तो दोस्तों, इस यंत्र को आपको नागबेल के पत्ते पर लिखना है, किसी शुभ मुहूर्त में केसर या अष्टगंध से लिखना है। और जौन लड़की ससुराल जाने से इनकार करती है या पति से खुश ना होती हो तो इस यंत्र का प्रयोग करना है। और जिनकी पत्नी किसी दूसरे लड़के के साथ, दूसरे व्यक्ति के साथ प्रेम संबंध बनाती है तो उसको छोड़ देगी और आपको साथ रहेगी और आपका बात हमेशा मानेगी। तो दोस्तों, इस यंत्र को नागबेल के पत्ते पे लिखकर जिन व्यक्ति को बेटी ससुराल जाने से इनकार करती है उस व्यक्ति अपने बेटी खिला दें। जहाँ पर यंत्र में नाम लिखा हुआ है वहाँ पर उस लड़की का नाम लिख दे जो ससुराल जाने से इनकार करती है। ससुराल जाने का इनकार करने की मतलब होता है किसी लड़के से दूसरा लड़के के साथ प्रेम करता है, इसीलिए ससुराल वालों से नफरत होता है और पति पसंद नहीं कर पाता है। लड़के के साथ जो प्रेम करता है वह छोड़ देगा और अपना पति के साथ रहेगा और ससुराल घर में रहेगा। तो दोस्तों, तभी आप ही को मान सम्मान मिलेगी और लोग अच्छा कहेगा, न तो आपके साथ सब बुरा लोग बकते हैं कि आपका बेटी ऐसा है वैसा है, बहुत तरह की गांव घर में बात होने लगता है। तो दोस्तों, आप इसी यंत्र का प्रयोग कीजिए और आपका मान सम्मान बढ़ाने का प्रयास कीजिए और अपना घर बेटी को बसाने का प्रयोग कीजिए, हिम्मत नहीं हारिए। तो आप इस यंत्र को किसी शुभ मुहूर्त में इस यंत्र को आपको लिखना है और जिनको पत्नी किसी दूसरे से संबंध बनाती है उसको छुड़ाने के लिए अपना पत्नी को यंत्र में लिखिए और किसी तरह से पत्नी को खिला दीजिए। जब वो खा लेगा तो दूसरा जो संबंध बनाता है लड़के के साथ उसको छोड़ देगा और आपको चाहने लगेगा और के साथ संबंध बनाने लगेगा और किसी तरह सा कोई दिक्कत नहीं है। इसका प्रभाव बहुत जल्दी मिल जाता है। तो दोस्तों, इस यंत्र का किसी शुभ मुहूर्त में ही प्रयोग करें। तो दोस्तों, हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। धन्यवाद।